हेलो बच्चों, let's read the question. The question is a glass lens of refractive index 1.45 disappears when immersed in a liquid. जब हम उसे किसी लिक्विड में इमर्स करते हैं तो वो डिसअपियर हो जाता है। Then what is the value of refractive index of liquid? तो उस लिक्विड की refractive index कितनी रही होगी वो हमें बताना है। तो देखिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जो की कॉन्सेप्ट हमें पता होना चाहिए वो हमें ये पता होना चाहिए कि हम जानते हैं हमारे पास दो तरह के लेंस होते हैं। एक आपके पास होता है कॉन्वेक्स, एक आपके पास होता है कॉन्केव। कॉन्वेक्स जो मेरा होता है वो कन्वर्जिंग लेंस होता है जो एक जगह फोकस करता है सारी रेज को इस तरह से, ठीक है। और कॉन्केव जो मेरा होता है वो डाइवर्जिंग लेंस होता है जो क्या करता है, जो रेज आ रही है उनको क्या करता है, डाइवर्स करता है इस तरह से। अब अगर हमारे पास दो जो होते हैं आ, होते हैं रूल, अगर म्यू ऑफ लिक्विड जो है वो ज़्यादा है म्यू ऑफ लेंस से, उस टाइम पर वो बिहेव करता है डाइवर्जिंग की तरह, ठीक है। और जब म्यू ऑफ लिक्विड जो है वो कम होता है, मतलब म्यू ऑफ लेंस जो है वो ज़्यादा है और म्यू ऑफ लिक्विड कम है, तब वो बिहेव करता है कन्वर्जिंग की तरह, ठीक है। तो अगर लिक्विड का refractive index 1.5 या मोर देन 1.5 होता, ठीक है, अगर म्यू ऑफ लिक्विड जो है मेरा वो 1.5 या 1.45 से ज़्यादा होता, तब तो क्या होता कि लिक्विड का refractive index ज़्यादा है तो वो बिहेव करता डाइवर्जिंग की तरह। अगर मेरा म्यू जो होता लेस देन 1.45 होता तो वो बिहेव करता कन्वर्जिंग की तरह, क्योंकि उस टाइम पर इसका क्या हो जाता, लेंस से कम हो जाता म्यू, तो कन्वर्जिंग तरह बिहेव करता। लेकिन डिसअपियर होने के लिए ज़रूरी है कि ना तो वो रेज को डाइवर्स करे ना ही कन्वर्ज करे। ऐसा कब पॉसिबल है? ऐसा पॉसिबल है जब लेंस का जो लिक्विड का जो refractive index है वो लेंस के refractive index के बराबर हो। उस टाइम पर जो हमारा लेंस होता है वो क्या हो जाता है, डिसअपियर हो जाता है। वो ना तो डाइवर्स करता है रेज को और ना ही कन्वर्ज करता है, ठीक है, रेज को। तो इसका मतलब म्यू ऑफ लिक्विड कितना रहा होगा, हमारा लेंस डिसअपियर हो रहा है वो बराबर होगा म्यू ऑफ लेंस के, जो कि है 1.45। तो ये हमारा क्या हो गया, लिक्विड का refractive index आ गया है 1.45। I hope you understood well, all the best.